आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस प्रॉब्लम में हमें दिया गया है कि एक पुली है जिसका मास स्मॉल m है और और radius कैपिटल R है, ठीक है। उससे एक स्ट्रिंग पास होता है, एक वायर पास होता है जिससे दो मासेस जो है सस्पेंडेड है, ठीक है। ऐसा कुछ सिचुएशन है कि ये हमारा एक पुली है, ठीक है, ये हमारा हो गया पुली, ठीक है, और इससे वायर पास होता है जिससे दो मासेस हमारे सस्पेंडेड है, ठीक है, एक m और एक 2m मास है, ठीक है। और हमसे कहा जा रहा है कि बताइए कि दोनों साइड्स जो ट्रेड है इनमें टेंशन कहते हैं कि ये किस एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से रोटेट कर रहा होगा, ठीक है। उसके लिए हम क्या करते हैं कि इस पूरे को हम अपना सिस्टम ले लेते हैं, ठीक है। सिस्टम लेने का मतलब, अच्छा सिस्टम लेने का मतलब कि हम एक ही इक्वेशन लिखेंगे उसी में काम चल जाएगा। आप देखिए कि अच्छा अगर अलग अलग एनालिसिस करेंगे तो इस ब्लॉक के लिए अलग लिखना होगा, इसके लिए अलग और इन सब के लिए इसके लिए अलग, ठीक है। एक सिस्टम लिया तो एक ही से हमारा काम चल जाएगा। उस सिस्टम में हम देख रहे हैं कि ये रोटेट कर रहा है, ठीक है, ये ये भी जो है घूम रहा होगा, ये भी इस एक्सिस के अबाउट, इससे हम अगर खड़े होकर देखेंगे तो ये घूम रहा होगा और ये हमेशा आर डिस्टेंस पे, इसी तरह ये हमेशा आर डिस्टेंस पे और ये घूम रहा है, ठीक है। तो आप देखिए कि हम torque equals to I alpha लिख सकते हैं। इसको हम अगर ओ बोल दें तो torque about O equals to कितना हो जाएगा, क्लॉकवाइज इस पे टू एम जी इधर लग रहा है और एम जी इधर लग रहा है, तो टू एम जी, ठीक है, इस पे एक्सटर्नल फोर्सेस टू एम जी इधर लग रहा है और एक एम जी इधर लग रहा है हमारे सिस्टम पे, ठीक है। तो two M G times R minus of M G times R, ठीक है, तो torque about O equals to कितना हो गया, एम जी आर हो गया, ठीक है। अच्छा torque about O equals to I alpha भी लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आई कितना हो जाएगा, आई ऑफ दिस पुली जो कि m R square by two हो जाएगा, प्लस ऑफ ये जो मास है वो हमेशा आर डिस्टेंस पे रोटेट कर रहा है, तो m times sorry two m times R square plus of ये जो है ये हमेशा ये भी आर डिस्टेंस पे रोटेट कर रहा है, तो ये एम कैपिटल आर स्क्वायर, ठीक है, टाइम्स अल्फा। तो torque about O equals to हो जाएगा यहाँ से seven m R square by two alpha, ठीक है, इतना हो गया। तो आप इसको बोल सकते हैं वन और इसको बोल सकते हैं टू, ठीक है। फ्रॉम वन एंड टू क्या आएगा, from one and two ठीक है? Seven m r square by two alpha equals to m g r m g r r से आर कैंसिल एम से एम कैंसिल ठीक है? तो alpha equals to two g by seven r हो जाएगा, ठीक है? Alpha equals to two g by seven r हो गया। अब आप अगर देखिए, अगर हम दोनों ब्लॉक्स के लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाए तो ये 2m मास का जो ब्लॉक है, इस पे लेट से कि इधर T1 लग रहा है और इधर 2mg लग रहा होगा, ठीक है? और ये क्योंकि नीचे जा रहा होगा और कितने एक्सेलरेशन से जा रहा है, ये जो है, ये अल्फ़ा से घूम रहा है तो ये पेरीफेरी वाले पॉइंट के एक्सेलरेशन हो जाएगा अल्फ़ा आर और यहाँ पे नीचे की तरफ़ होगा। तो ये अल्फ़ा आर से नीचे जा रहा है और दूसरे वाले को देखें एम मास वाले को तो इसको लेट से कि टी टू टेंशन ऊपर लग रहा है और एम जी फोर्स नीचे लग रहा होगा और ये अल्फ़ा आर से ऊपर जा रहा होगा, ठीक है? तो T one sorry T two minus of m g equal to m alpha r हो जाएगा, ठीक है? तो टी टू इक्वल टू कितना आ जाएगा? M g plus of m alpha r तो एम टाइम्स अल्फ़ा आर कितना है? टू जी बाई सेवन, ठीक है? तो टी टू इक्वल टू आ जाएगा nine of nine m g by just a minute, ये आ जाएगा nine m g by seven, ठीक है? तो ये हमारा इस पार्ट का आंसर आ गया। इसी तरह अगर हम इसके लिए लिखें तो ये आ जाएगा two m g minus of T one equal to two m alpha r, ठीक है? तो टी वन इक्वल टू आ जाएगा two m g minus of two m alpha r कितना है? टू जी बाई सेवन, ठीक है? तो टी वन इक्वल टू ये सेवन टू जा फोर्टीन में से फोर यानी ten m g by seven हो जाएगा ये, ठीक है? तो इस तरह से हमारा T1 और T2 दोनों आ चुका है, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।